नमस्कार दोस्तों, ऑल इन्फॉर्मेशन sarkari adda में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम PRACTICE SET-4 लेके आए हैं BRO COOK के लिए। जी हाँ फ्रेंड्स, दो दिन से हमने कोई सेट नहीं बनाया था। तीन सेट बनाने के बाद में फ्रेंड्स दो दिन हमने कोई सेट नहीं बनाया। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, पहले तो मैंने सेट क्यों नहीं बनाया, क्योंकि फ्रेंड्स मेरे दस हज़ार रुपये अकाउंट से कट गए थे, उनको रिकवर करने के लिए मैं बैंक में थोड़ा बिजी था, इस वजह से नहीं बना पाया। और मेरे पास काफ़ी कमेंट्स कॉल आ रहे थे कि चौथा सेट बनाओ, चौथा सेट बनाओ। तो फ्रेंड्स मेरे को भी पता है कि चौथा सेट बनाना है, लेकिन प्रॉब्लम ऐसी हो गई, इस वजह से नहीं बना सका। और फ्रेंड्स हमने जो क्वेश्चंस है वो भी फोर्टी क्वेश्चंस बनाए आज, और सभी प्रश्न है वो जो आंसर शीट मैं आपको बताने वाला हूँ। आपको फ्री नोट्स प्रोवाइड करवाया जाएगा। फ्रेंड्स जो practice set first second third था उनका मैंने फ्री नोट्स प्रोवाइड करवाया। प्रैक्टिस सेट चार का भी फ्री नोट्स प्रोवाइड करवाऊंगा, एवं आगे भी जो प्रैक्टिस सेट बनाते जाऊँगा उनकी पीडीएफ में प्रोवाइड करवा दूंगा। पीडीएफ है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ जाके आप डाउनलोड कर सकते हो। एवं फ्रेंड्स आज मैं बता दूं जो व्हीकल मैकेनिक की कैंडिडेट है उनके लिए भी अच्छी खबर है कि आज उनका भी वीडियो मैं बनाने जा रहा हूं, जो कि फोर्टी क्वेश्चंस का आने वाला है। तो BRO के जो व्हीकल मैकेनिक कैंडिडेट है वो सब तैयार रहे, क्योंकि आज उनका वीडियो आने वाला है एवं बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। उनका PRACTICE SET-1 आने वाला है। जी हाँ, तो मैं अब पहले तो मैं कुक का बना रहा हूँ, उसके जस्ट बाद में मैं व्हीकल मैकेनिक का बनाऊंगा। तो वो लड़के भी तैयार रहे जो व्हीकल मैकेनिक की तैयारी कर रहे हैं। फ्रेंड्स एक बात और बता दूं, आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, साथ ही में बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस कर ले, जिससे आगामी नई नोटिफिकेशन एवं BRO संबंधी जो भी कोई इन्फॉर्मेशन होगी सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो फ्रेंड्स चलते हैं कुक के क्वेश्चंस की ओर। ये हमने पीडीएफ खोल ली है रसोईया कुक के लिए। अब सबसे पहले क्वेश्चन नंबर एक की बात कर लेते हैं। निम्न में से कौन सी सब्जी में विटामिन सी होता है? ऑप्शन ए बंद गोभी, ऑप्शन बी बैंगन, ऑप्शन सी लौकी, ऑप्शन डी कद्दू। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बंद गोभी, इसका राइट आंसर है। जी हाँ। क्वेश्चन नंबर दो की बात कर लेते हैं। मांस को नरम करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन ए मध्यम sodium gelatin, option B monosodium gelatin, option C monosodium glutamate, option D none. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मोनोसोडियम ग्लूटामेट, जो कि एमएसजी बोलते हैं, जो कि मैंने पिछले वीडियो में एमएसजी का पूरा नाम बताया था, मोनोसोडियम ग्लूटामेट। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर तीन की बात कर लेते हैं। कैबेज समोसा में निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन ए बंद गोभी, ऑप्शन बी लौकी, ऑप्शन सी टिंडा, option D none. Question number तीन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बंद गोभी, इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर चार की बात कर लेते हैं। भारतीय राष्ट्रीय मिठाई कौन सी है? Option A barfi, option number B gulab jamun, option number C jalebi, option number D none. Question number चार का राइट आंसर हो जाएगा option number C is the correct answer, jalebi.
ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव, डबल रोटी में फुलाव के लिए कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है? फ्रेंड, डबल रोटी बनाते हैं तो उसको फूलने के लिए हम कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है, क्वेश्चन में ये पूछा है। ओ टू ऑप्शन नंबर एक, option number B C O two, option number C N O two और option number D none. Friends, आप सभी को होता है ऑक्सीजन ओ टू होता है, C O two carbon dioxide होता है, N O two nitrous oxide होता है। नाइट्रस ऑक्साइड ये लाफिंग गैस होती है, आप सभी को पता है। ऑक्सीजन जो कि हम सामान्य सांस लेते हैं वो ऑक्सीजन है। तो रोट डबल रोटी फूलने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड का प्रयोग किया जाता है। तो option number B is the correct answer. Question number six की बात कर लेते हैं। डबल रोटी बनाने में प्रयुक्त किए जाने वाले बेकिंग पाउडर में क्या होता है? डबल रोटी बनाने में प्रयुक्त किए जाने वाले बेकिंग पाउडर जो खाने का सोडा होता है तो कौन सा है? ठीक है, option number A sodium carbonate, option number B sodium bicarbonate, option number C none. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सोडियम बाइकार्बोनेट, जो कि आप सभी जानते हो साइंस का क्वेश्चन अभी है। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात कर लेते हैं। आटे एवं मैदा में खाना वाला सोडा क्यों मिलाया जाता है? जो आटा एवं मैदा होता है उसमें खाने वाला सोडा क्यों मिलाया जाता है, क्वेश्चन ये पूछ रहा है। रोटी को फूलने के लिए, रोटी जल्द पकने के लिए, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा रोटी को फूलने के लिए, जो कि अभी मैंने डबल रोटी वाला बताया था। तो सोडा इसलिए मिलाया जाता है जिससे कि रोटी फूल जाए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर एट की बात कर लेते हैं। ब्रेड के उत्पादन में इस्तेमाल होने वाला खमीर है। Option number A Saccharomyces cerevisiae, question number sorry option number B monosodium glutamate. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A Saccharomyces cerevisiae, इसका right answer option number A हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइन, पाव बनाने में किसके आटे का इस्तेमाल किया जाता है? ऑप्शन नंबर ए गेहूं का आटा, ऑप्शन नंबर बी मैदा का आटा, ऑप्शन नंबर सी बेसन, option number D none. Question number नौ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मैदा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर दस, स्पेनिश आमलेट बनाने में किस तेल का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन ए नारियल का तेल, ऑप्शन नंबर जी बी जैतून का तेल, ऑप्शन नंबर सी सरसों का तेल, option number D none. Question number दस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी जैतून का तेल। फ्रेंड्स, मैंने पिछले वीडियो बनाया था, आप सभी को पता है, उसमें थोड़े टफ क्वेश्चन थे, तो कई लड़के बोल रहे थे कि इतना टफ नहीं आता है, तो मैं आपको बता दूं इतना सिंपल भी नहीं आता है जो आप समझ रहे हो पेपर। ठीक है, तो कई लड़के बता रहे थे बहुत टफ है, तो पेपर इतना ही टफ बनता है, इजीली पेपर नहीं बनता है। अपन से ऐसे थोड़ी ना पूछेगा कि गेहूं की रोटी बनाने में जब आटा लगाते हैं तो नम, ओ सॉरी, पानी का प्रयोग किया जाता है कि नहीं किया जाता है? इतना मूर्ख थोड़ी ना है कि वो ये पूछेगा पानी का प्रयोग, तब आटा कैसे गूंदेगा अगर पानी नहीं मिलाया जाएगा तो। ऐसे सिंपल क्वेश्चन नहीं पूछे जाते। नमक का प्रयोग होता है नहीं होता है, सभी को पता है नमक का प्रयोग होता है, ऐसे नहीं पूछता है वो, ठीक है। थोड़ा टफ क्वेश्चन देके पूछता है, ऐसा नहीं है कि सीधा ही उन्होंने पूछ लिया, ठीक है। तो उस हिसाब से हम पेपर बना रहे हैं, बिल्कुल सिंपल पेपर हम नहीं बना सकते।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह की बात कर ले, स्पेशनिस्ट आमलेट आमलेट बनाने में निम्न में से किस मसाले का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन ए दालचीनी, ऑप्शन बी काली मिर्च, ऑप्शन सी लौंग, ऑप्शन डी नन। तो फ्रेंड्स जो इलेवन क्वेश्चन है उसका आंसर हो जाएगा काली मिर्च पाउडर। तो राइट आंसर काली मिर्च पाउडर। क्वेश्चन नंबर बारह की बात कर ले, खट्टा मीठा चिकन बनाने में निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है? क्वेश्चन ए मैदा, सॉरी ऑप्शन ए मैदा, ऑप्शन बी बेसन, ऑप्शन सी मक्के का आटा और ऑप्शन डी नन। तो क्वेश्चन नंबर बारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए मैदा।
क्वेश्चन नंबर तेरह की बात कर ले, एग रोल बनाने में किसका प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन नंबर ए मांस का, ऑप्शन नंबर बी अंडे का, ऑप्शन नंबर सी ए व बी दोनों, ऑप्शन नंबर डी नन। तो एग रोल बनाने में फ्रेंड्स आप सभी जानते हैं अंडे का प्रयोग किया जाता है। Option number B is the correct answer. Question number fourteen, चौदह, बेसन के लड्डू बनाने में निम्न में से किसके आटे का प्रयोग किया जाता है? तो फ्रेंड्स आप सभी को पता है, वैसे तो नाम से ही बेसन के लड्डू है, लेकिन फ्रेंड्स आप सभी को पता है कि बेसन के लड्डू बनाते हैं तो फ्रेंड्स वो इकट्ठा नहीं रह पाता है, तो उसको बनाने के लिए कौन से आटे का प्रयोग किया जाता है जो कि मिक्स होता है, तभी जाके बेसन के लड्डू बनते हैं। तो उसमें कौन सा प्रयोग किया जाता है ये पूछा है। तो ऑप्शन ए मक्का का आटा, ऑप्शन बी गेहूं का आटा, ऑप्शन सी सूजी, option D none. Question number चौदह की बात कर ले तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गेहूं का आटा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, बेसन के लड्डू बनाने के लिए आटे को गूंद कर कितने समय तक रखना चाहिए? जब बेसन के लड्डू बनाते हैं तब आटे को, जो बेसन और गेहूं का आटा है उनको गूंथ कर कितने समय के लिए रखना चाहिए, तब जाके बेसन के लड्डू बनते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पंद्रह से बीस मिनट। अब कई लड़के बोलते हैं कि सर उसकी बीस मिनट होगा, अठारह मिनट होगा, तो पंद्रह से बीस मिनट आ जाता है ना, तो इसमें सभी काउंटिंग हो जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, सोलह, ब्रेड के गुलाब जामुन बनाने के लिए निम्न में से क्या नहीं मिलाया जाता है? तो क्वेश्चन नंबर सोलह की बात कर रहे हैं तो इसमें ऑप्शन नंबर ए मैदा, ऑप्शन नंबर बी सूजी, ऑप्शन नंबर सी चिरौंजी, ऑप्शन नंबर डी बेसन। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी बेसन।
क्वेश्चन नंबर सत्रह की बात कर लें, निम्न में से किसका हलवा नहीं बनाया जा सकता? ऑप्शन ए केले का, ऑप्शन नंबर बी तरबूज के छिलके का, ऑप्शन नंबर सी गाजर का, ऑप्शन नंबर डी कद्दू। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का राइट आंसर हो जाएगा कद्दू का। Question number eighteen, milk cake जमने के लिए कितना समय लगता है? मिल्क केक का मतलब होता है दूध से बनाया जाने वाला केक। ऑप्शन ए बारह घंटा, ऑप्शन बी चौबीस घंटा, ऑप्शन सी आठ घंटे, ऑप्शन डी पाँच घंटे। क्वेश्चन नंबर एटीन इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी चौबीस घंटे। Question number nineteen, milk cake बनाने में कितना समय लगता है? फ्रेंड्स दोनों में अंतर है क्वेश्चन में, वो जमने के लिए पूछ रहा है और ये कितना समय में बनता है ये पूछ रहा है। तो ऑप्शन नंबर ए नब्बे मिनट, ऑप्शन बी साठ मिनट, ऑप्शन सी तीस मिनट, ऑप्शन डी दस मिनट। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए नब्बे मिनट, जो कि डेढ़ घंटा होता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की बात कर ले, मीठे शक्करपारे निम्न में से किसके आटे से बनाए जाते हैं? क्वेश्चन नंबर बीस की बात कर रहे हैं हम। ऑप्शन नंबर ए गेहूं के आटे, ऑप्शन नंबर बी मैदा, ऑप्शन नंबर सी सूजी, ऑप्शन नंबर डी नन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मैदा, जो कि फ्रेंड्स आप सभी को पता है जो मीठे शक्करपारे वो गेहूं के बनाए जाते हैं, लेकिन ऑथेंटिक नहीं है, ओनली बुक के हिसाब से अपन को बताना है, तो उसका राइट आंसर हो जाएगा मैदा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, मीठे शक्करपारे बनाने के लिए आटे को गूंथ कर कितने समय तक रखना चाहिए? जब मीठे शक्करपारे बनाते तब आटे को गूंथ कर कितने समय तक रखना चाहिए, तब जाके मीठे शक्करपारे बनाए जा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन की बात कर रहे हैं तो इसका ऑप्शन ए दस मिनट, ऑप्शन बी बीस मिनट, ऑप्शन सी पंद्रह मिनट, ऑप्शन डी चालीस मिनट। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी वन का ऑप्शन नंबर बी बीस मिनट। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, पेठे का हलवा बनाने में निम्न में से क्या इस्तेमाल किया जाता है? ऑप्शन ए दूध, ऑप्शन बी मावा, option C paneer, option D none. Question number twenty two इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मावा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, राजभोग बनाने में निम्न में से कौन सा अम्ल काम में लिया जाता है? Question number twenty three, option number A tartaric, B citric, option number C benzoic, option number D none. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा टार्टरी, जो कि टार्टरिक अम्ल होता है। ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, राजभोग बनाने में किस सामग्री का उपयोग नहीं किया जाता है? अब की बार ये पूछ रहे हैं कौन सी सामग्री का उपयोग नहीं किया जा सकता है, किया जाता है नहीं किया जाता है, ये इंपॉर्टेंट होता है फ्रेंड्स, क्वेश्चन ध्यान से पढ़ा करो। ऑप्शन नंबर ए दूध, option number B tartaric, option number C बेसन, ऑप्शन नंबर डी अरारोट। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बेसन का उपयोग नहीं किया जाता है। ठीक है, टार्टरिक करते हैं हम, दूध का करते हैं, अरारोट करते हैं, लेकिन ऑप्शन नंबर सी बेसन का उपयोग नहीं करते हैं हम राजभोग बनाने में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव,
चॉकलेट पीनट बार बनाने में किसके दाने का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन नंबर ए मूंगफली के दाने, ऑप्शन नंबर बी मटर के दाने, ऑप्शन नंबर सी चने, ऑप्शन नंबर डी नन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए मूंगफली के दाने। ऑप्शन नंबर ट्वेंटी सिक्स, गुड़ के अनरसे बनाने में किसके आटे का प्रयोग किया जाता है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, गेहूं का आटा, ऑप्शन नंबर बी चावल का आटा, ऑप्शन नंबर सी मैदा, option number D none. Twenty six, question number twenty six की बात करें, इसका राइट आंसर हो जाएगा चावल का आटा, option number B is the correct answer. Question number twenty seven, निम्न में से किस सामग्री का उपयोग गुड़ के अनरसे बनाने में नहीं किया जाता है? आपकी बार ये पूछा है किस सामग्री का उपयोग गुड़ के अनरसे बनाने में नहीं किया जाता है, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना इस चीज़ को ना। चावल के आटे अभी बताया था तो प्रयोग किया जाता है, नहीं हो सकता। खसखस ऑप्शन नंबर बी। तीसरा है तिल, ऑप्शन नंबर डी है सूजी। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन इसका राइट आंसर हो जाएगा सूजी, इसका उपयोग नहीं किया जाता है, ठीक है। गरम मावा में बूरा मिलाने से मिश्रण खालिस्तान हो जाता है, गाढ़ा हो जाता है, पतला हो जाता है, मध्यम हो जाता है, एवं इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जब गर्म मावा में बूरा मिला देते हैं तो मिश्रण पतला हो जाता है। फटे दूध से खालिस्तान बनाया जाता है, रसगुल्ला, ऑप्शन बी बर्फी, ऑप्शन सी पेड़ा, नन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा रसगुल्ला। रसगुल्ला बनाने में खालिस्तान का प्रयोग किया जाता है। Question number thirty, option A maida, option B सूजी, ऑप्शन सी चावल का आटा, ऑप्शन नंबर डी नन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी का ऑप्शन नंबर ए मैदा। Question number thirty one, thirty one की बात कर लेते हैं। एग आलू कटलेट्स बनाने में अंडे का, अंडे के साथ मिलाया जाता है। Question number thirty one, option number A मक्के का आटा, बी बेसन, ऑप्शन सी मैदा, ऑप्शन डी चावल। तो थर्टी वन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए मक्के का आटा। Option number thirty, sorry question number thirty two, egg आलू कटलेट्स बनाने में खालिस्तान अंडों का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन ए उबले हुए अंडे, ऑप्शन बी बिना उबले हुए अंडे, ऑप्शन नंबर सी दोनों, ऑप्शन नंबर डी नन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए उबले हुए अंडे। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, रोहू मछली शोरबा बनाने में किस तेल का प्रयोग किया जाता है? क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, ऑप्शन ए नारियल का तेल, ऑप्शन बी सरसों का तेल, ऑप्शन सी मूंगफली का तेल, ऑप्शन नंबर डी नन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सरसों का तेल। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, कौन से नॉन वेज बनाने में पनीर का उपयोग किया जाता है? Question number thirty four, option number A अंडा शोरबा, ऑप्शन नंबर बी फलपी omelette, option number C egg aloo, option number D none. Question number thirty four, इसका राइट आंसर हो जाएगा अंडा शोरबा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, एक बिरयानी बनाने में खालिस्तान का इस्तेमाल किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए अंडा व चावल, ऑप्शन नंबर बी मीट व चावल, ऑप्शन नंबर सी अंडा व मैदा, ऑप्शन नंबर डी नन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अंडा व चावल, option number A the correct answer. Question number thirty six की बात कर लेते हैं। एक बिरयानी बनाने में किस मसाले का प्रयोग नहीं किया जाता है? ये ध्यान रखना, नहीं किया जाता है पूछ रहा है, ठीक है। लौंग option number A, option number B दालचीनी, ऑप्शन नंबर सी हरी मिर्च, ऑप्शन नंबर डी काली मिर्च। एक बिरयानी में बनाने में किस मसाले का प्रयोग नहीं किया जाता है ये पूछ रहा है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी काली मिर्च। फ्रेंड्स दालचीनी आप सभी जानते होंगे और नहीं जानते मैं आपको बता देता हूँ, जैसे सफ़ेदा रहता है, सफ़ेदा उनके पत्ते रहते हैं, सेम वैसा ही दालचीनी रहती है, एक मसाला है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, अंडे की करी बनाने के लिए खालिस्तान अंडों का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए उबले हुए अंडे, ऑप्शन बी बिना बिना उबले हुए अंडे, ऑप्शन सी दोनों, ऑप्शन नंबर डी नन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा थर्टी सेवन का ऑप्शन नंबर ए उबले हुए अंडे। Question number thirty eight, chicken cutlet बनाने में खालिस्तान का प्रयोग किया जाता है। Question number thirty eight, option number A आलू, ऑप्शन नंबर बी टमाटर, ऑप्शन नंबर सी गोभी, option number D none. Question number thirty eight, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए आलू। Question number thirty nine, Mughlai chicken बनाने के लिए खालिस्तान तेल का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए सरसों, ऑप्शन नंबर बी जैतून, ऑप्शन नंबर सी नारियल, ऑप्शन नंबर डी नन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा थर्टी नाइन का ऑप्शन नंबर ए सरसों का तेल। Question number last and final जो कि फोर्टी क्वेश्चन है, हैदराबादी चिकन बिरयानी बनाने में किसका प्रयोग किया जाता है? तो मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर ए घी, ऑप्शन नंबर बी तेल, ऑप्शन नंबर सी वनस्पति तेल, ऑप्शन नंबर डी नन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा घी। हैदराबादी चिकन है वो घी में बनती है और मुगलाई चिकन है वो तेल में बनती है, जो कि सरसों के तेल में बनती है। और इसके आंसर ये दिए हुए हैं फ्रेंड्स, और इसकी पीडीएफ में मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे दूंगा, वहाँ जाके आप डाउनलोड कर सकते हो। एवं जो भी हमारे ग्रुप में जुड़ा हुआ ग्रुप में मैं डाल दूंगा पीडीएफ, वहाँ जाके आप देख सकते हो। एवं फ्रेंड्स बार बार कमेंट्स ना करें कि कब आएगी पीडीएफ, कब आएगी पीडीएफ। में जैसे ही होता है, जैसे पीडीएफ तैयार होती है मैं खुद डाल देता हूँ। और फ्रेंड्स आप सभी को पता है कि जो कुक है उसका पेपर कहीं मिलता नहीं है, ये बनाना पड़ता है। तो फ्रेंड्स मैं एक एक क्वेश्चन कहीं का कहीं से कैसे करके बनाता हूँ। मेरे पास कोई बुक नहीं है कि जैसे मैंने उठाया वहाँ से और मैं आपको डाल दूँ, क्योंकि फ्रेंड्स आप सभी को पता होगा अगर पहले बी आर ओ की एग्जाम दी होगी तो पहले जो बी आर ओ कुक का पेपर होता था
तो उसमें मैथ और रीजनिंग और जीके और साइंस आती थी, ठीक है। लेकिन अब की बार उन्होंने सिलेबस चेंज करके ओनली ट्रेड ही रख दिया, ट्रेड के अलावा कुछ नहीं दिया है। ओनली पाँच क्वेश्चन जीके के देंगे, फोर्टी फाइव क्वेश्चन ट्रेड के आएंगे, पाँच क्वेश्चन जीके के आएंगे। इस वजह से फ्रेंड्स की इनकी बुक नहीं आई है। और कोई अगर आ भी गई होगी मार्केट में तो कोई नहीं आई है फ्रेंड्स, तो आप खुद भी देख सकते हो। लेकिन अभी मेरे हिसाब से आई नहीं होगी, जैसे आएगी अगर मेरे को मिल जाती है तो मैं आपको डाल भी दूंगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये थी हमारी वीडियो, आई होप हमारी वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो इसे लाइक एवं अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना ना भूलें। एवं फ्रेंड्स जितने भी ग्रुप है उनमें शेयर जरूर करें, जिससे वो भी क्वेश्चंस पढ़ सके एवं हमारे ग्रुप से जुड़ सके एवं हमारे चैनल से भी जुड़ सके। धन्यवाद।